हेलो दोस्तों, मैं Angad sir E-Learning With Durgesh में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। जैसा कि दोस्त मैंने आपको बताया था कि आज हम पढ़ेंगे बाइनरी सिस्टम, क्योंकि पिछली क्लास में आपने देखा था कि हम जो है आपसे बताए थे बाइनरी सिस्टम और टेंथ डिजिट निकालना सीखेंगे। तो जो दहाई का अंक निकालना है वो थोड़ा सा आपको याद करना पड़ता है, इसलिए पहले मैं बाइनरी सिस्टम पढ़ाऊंगा, रिमाइंडर थ्योरम। इसके बाद क्योंकि उसमें कुछ याद करना पड़ेगा क्योंकि रिपीटिंग संख्या थोड़ा सा दूर दूर होती है, ठीक है। तो बातों को समझिएगा। बाइनरी संख्या ये पहले तो देखो चार टाइप होते हैं, जिसमें आपको दो ही टाइप पढ़ना है जो परीक्षा में मुख्य रूप से आता है, लेकिन जानना सब पड़ेगा, एक ही से सभी चीजें समझ में आ जाएंगी। एक अगर ध्यान दे दोगे तो सभी बातें आपको समझ में आ जाएंगी, ठीक है। जैसे पहला होता है बाइनरी सिस्टम, क्या होता है? बाइनरी नंबर। पहला होता है बाइनरी नंबर, जिसमें हम दो से भाग देते हैं। दो से भाग देने पर मैक्सिमम वैल्यू जीरो और एक आएगी, यही वैल्यू आती है। चर्चा करेंगे अभी। दूसरी बात इस पर होता है ऑक्टल नंबर। दूसरी बात होता है ऑक्टल नंबर। ऑक्टल माने आठ नंबर जानते ही होंगे आप लोग, आठ से भाग दोगे आप में क्या क्या आएगा? जीरो आएगा, एक आएगा, दो आएगा, तीन आएगा, ऐसे करके कहां तक आएगा? सात तक आएगा ना, ठीक है। जब आप तीसरी बात करोगे, कैसी बात? तीसरी बात तो decimal number, decimal number, decimal number, decimal number, यानी डेसिमल नंबर क्या दस से भाग देने पर आएगा। अभी चर्चा हम इसकी बच्चे करेंगे और किसी भी संख्या को लेकर हम देखेंगे तो समझ में आएगा, ठीक है। तो ये कितना दस नंबर यानी जीरो, एक, दो, तीन, ऐसे करके नौ तक आएगा, ठीक है। इसके बाद हेक्साडेसिमल नंबर, हेक्सा डेसिमल। हेक्सा में क्या आएगा बच्चे? हेक्सा वाले जानते हो सोलह, ठीक है, सोलह यानी जीरो एक दो तीन ऐसे करके कहाँ तक आएगा भाई? इससे कम तो आएगा। आप याद रखो जिससे आप भाग दोगे, जिससे आप भाग दोगे तो उससे तो कम ही आएगा ना। देखो यहाँ दस है तो सोलह है, यहाँ दस है तो जीरो आ सकता है, एक आ सकता है, या यहाँ पर दस आ सकता है, क्योंकि दस आने के बाद फिर अपने आप को एक कंप्यूटर नंबरिंग है। क्या है बच्चे? कंप्यूटर नंबरिंग है। कभी काल एक एक नंबर की बातें सब पूछ दी जाती है। कंप्यूटर में जो नंबर हम पढ़ते हैं वह यही पढ़ते हैं, बाइनरी नंबर वाला। अब क्या होता है, कैसे होता है, उस चीज को हम आपको पहले एक एग्जाम्पल लेकर समझाता हूँ। कोई भी एक एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ, जैसे मैंने ले लिया मान लो, फिर आए हुए प्रश्नों को हम करा देते हैं जिससे आप समझ पाएंगे। ठीक है, देखिए मान लीजिए मैंने आपसे ले लिया, क्या लिया आपसे, मान लो मैंने दो सौ पच्चीस ले लिया बाइनरी सिस्टम। अब मैंने क्या किया, दो से भाग दिया। अभी समझिएगा बातों को, अभी बातों को पहले हम समझेंगे उसके बाद समझेंगे। डेसिमल क्या है, दो सौ पच्चीस है, बाइनरी सब नंबर निकालना है इसका, क्या निकालेंगे, दो से भाग देंगे, क्योंकि हम जानते हैं बाइनरी नंबर निकालने के लिए हमको दो से भाग देना पड़ता है। ठीक है, तो दो से जब हम भाग देंगे तो दो दूना चार आएगा कितना, एक। भाई मैंने बताया था किसमें किसमें आएगा, या तो जीरो आ सकता है बच्चे या तो एक आ सकता है। ठीक है, दस से भाग देंगे तो जीरो एक दो तीन नौ तक आ सकता है। आठ से भाग देंगे तो जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ सात तक आ सकता है। अगर हम हेक्सागन होगा तो सोलह से भाग देंगे तो एक दो तीन चार जीरो से लेकर पंद्रह तक होगा। क्लियर है? तो बातें समझ में आ गई होंगी। तो चलिए बात को समझिए। जब हम फिर दो से भाग देते हैं, दो पचे दस और दो छक्का बारह, तो मेरे पास जीरो आता। सही बात है। फिर जब हम दो से भाग देते हैं तो दो अट्ठाईस छप्पन और फिर बच्चे कितना आता है, जीरो आता है। फिर दो से भाग देते हैं तो चौदह आता है और चौदह का पावर फिर से शेषफल जीरो बचता है। फिर देखो दो सते चौदह और फिर कितना, जीरो। फिर देखिए दो तिहाई छह, फिर शेषफल कितना, एक। दो तिहाई छह, फिर शेषफल कितना, एक। फिर दो एक का दो, शेषफल कितना, एक।
तो बाइनरी सिस्टम में एक चीज देखो बच्चे, यहाँ से यहाँ से शुरुआत करते हैं। देखो ए, ए शुरुआत ए हो गया, यानी कहने का मतलब अगर 210 का, हाँ तो सॉरी 225 का डेसिमल होगा, यानी इसका बाइनरी कितनी हो गई, एक दो तीन एक, वन टू थ्री, एक हो गई, एक दो तीन चार जीरो, एक दो तीन चार जीरो हो गया और एक हो गया, और इस पे ट्विस्ट। भाई साहब ये दो से ये दस से, देखो डेसिमल ए होगी बात। तो अगर इस बात को आप बाइनरी सिस्टम पे बात करेंगे तो इस बाइनरी सिस्टम का यही क्या हो जाएगा। उम्मीद करता हूं ये बातें आपको समझ में आई होंगी, देख लो, चेक कर लो, तो फिर मैं इसको अभी हल कराता हूं आपको दो चार ठो, तब समझ में आएगा। आप ध्यान समझिए, बातें समझ में आ गई होंगी। तो इस, इस चीज को तो ऐसे निकालोगे और यहां से गिनती करोगे, जो संख्या यहां से लेकर आएगी पूरी संख्या यहां से यहां तक आप गिनती करके लिख लोगे, ठीक है। आप ध्यान देना, बात ध्यान देना कि अब आपके पास क्या क्या आ गया। देखो वन वन वन, तीन वन आ गया, एक दो तीन चार जीरो आ गया और एक आ गया, यही आ गया ना। अब इसको कैसे पूर्ण रूप में लाओगे इस बात को समझते हैं, तो थोड़ा दूर रखते हैं क्योंकि उसी की जरूरत है। चलिए देखिए क्या है वन, फिर क्या है वन, फिर क्या है वन, फिर क्या है जीरो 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 और फिर क्या है वन। अब बाइनरी सिस्टम में बनाना है तो ध्यान दीजिए मुझे क्या करना पड़ेगा बच्चे, दो से लगाते हैं तो यहां देखो दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन, दो का पावर चार, दो का पावर पांच, दो का पावर छः और दो का पावर सात।
आप यहाँ जब मल्टीपल करोगे बच्चे तो आएगा कितना? दो। प्लस जब आप यहाँ मल्टीपल करोगे तो जीरो, प्लस यहाँ भी जब मल्टीपल करोगे तो जीरो, यहाँ भी जब मल्टीपल करोगे तो जीरो, यहाँ भी जब आप मल्टीपल करोगे तो जीरो, यहाँ करोगे तो दो का पावर पाँच कितना होता है? बत्तीस, प्लस दो का पावर छः चौंसठ, प्लस दो का पावर सात एक सौ अट्ठाईस। अब आप अगर चेक कर रहे होंगे, आप यहाँ से देखिए, चेक करिए तो आठ चार बारह, बारह दो चौदह, ये गलत हो गया बच्चे क्या, ये बात एक होगी ना, ये दो का पावर जीरो गलत हो, दो का पावर जीरो बच्चे एक होता है तो एक एक का एक होगा यहाँ पे, ठीक है। हाँ तो देखो आठ चार बारह दो चौदह और एक पंद्रह। अब ये देखो छह दो आठ, आठ तीन ग्यारह और एक बारह और एक एक दो। तो क्या आपको समझ में बात आई कि जिस बात को मैंने टेंस प्लेस पे लिया था, यानी 225 को लिया था, तो इस बाइनरी नंबर से यह भी आ गया और इससे यह भी आ गया। तो या तो प्रश्न इससे यह पूछा जाएगा या तो प्रश्न इससे यह पूछा जाएगा। चलो कोई बात नहीं, अभी जिन लोगों को नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, दूसरा सवाल लेके समझते हैं। देखिए मान लीजिए बाइनरी दशमलव पच्चीस, दशमलव पच्चीस को बाइनरी रूप में निरूपित करिए, बाइनरी रूप में निरूपित करिए। मान लो मैंने कर लिया। अब चर्चा क्या है, 25 को करना है, यानी 25 टेन का मान हमको बाइनरी रूप में निकालना है, किस रूप में, ट्वाइस रूप में, बस यही तो। तो क्या करोगे, आपको क्या करना है, केवल 25 को आप ऐसे दो से डिवाइड करते चलेंगे, दो बारह चौबीस एक, दो छक्का बारह जीरो, दो तिहाई छः जीरो, दो इक्का दो एक, हो गया।
आप देखिए, ये तो निकाल लिया आप, आप क्या करना है, यहां से लेकर यहां तक गिनती काउंट कर लेनी है। तो कितने वन हो गए, दो वन, तो यहां लिख दो दो वन। कितने जीरो, दो जीरो, दो जीरो और एक। तो बताइए क्या इसका बाइनरी रूप ये वाला हो गया क्या? बस बात खत्म। अब सवाल में यदि आपको, अभी मैं सवाल लेके समझाऊंगा, अब बात इसको इसमें लाना होता है। बाइनरी अगर दिया रहेगा तो डेसिमल पूछेगा। जैसे अगर कोई ये वाला दिया रहे तो अगर आपसे हेक्सा डेसिमल पूछे तो 16 का पावर जीरो, वैसे 10 का पावर जीरो, किसी भी पता अक्टल पूछे तो 8 का पावर जीरो, लेकिन आप में बाइनरी और डेसिमल ही पूछा जाता है, तो वही आप समझ के बस छोड़ देंगे और आपको मन करेगा तो आगे समझेंगे। देखिए <clears throat> इसी पे मैं चर्चा इसलिए कर रहा हूं, बात समझिए क्या बातें हैं। देखिए one one zero zero one ए है। अब मैंने दो की बात किया था तो दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन, दो का पावर चार। आप बताओ दो का पावर जीरो एक, एक एक का एक, plus zero plus zero plus दो दूना चार दूना आठ प्लस दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह हो गया। तो आप यहां से देखोगे बच्चे तो सोलह आठ चौबीस और एक कितना पच्चीस। तो क्या यही बात हमने लिया था क्या? तो कुछ सवालों के थ्रू मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं इन बातों को। तो कई सवाल मैंने लिए हैं, तो कुछ बेसिक, एक सवाल और बेसिक से आपको समझाता हूं तब आगे चलता हूं, ठीक है। मान लो मैंने दशमलव प्रणाली ली 132 को हमें परिवर्तन करना है इसके बाइनरी नंबर में, सिस्टम इसका क्या हो। आप बताइए कि 132 को करने के लिए जब हम दो से भाग देंगे तो दो छक बारह, दो छक बारह कट गया, यानी रिमाइंडर आ गया जीरो। फिर अगर हम काटेंगे तो तैंतीस बार जाएगा और रिमाइंडर आएगा जीरो। फिर हम काटेंगे तो सोलह बार जाएगा, रिमाइंडर आएगा एक। फिर हम काटेंगे दो, दो अट्ठे सोलह, तो रिमाइंडर आएगा जीरो।
फिर यदि हम काटेंगे तो दो चौका आठ, फिर रिमाइंडर कितना आ जाएगा? ज़ीरो। फिर हम दो से काटेंगे तो दो दूना चार आ जाएगा कितना? ज़ीरो। फिर हम दो से काटेंगे, दो एक का दो और रिमाइंडर आ जाएगा ज़ीरो। तो अब यहाँ से बाइनरी सिस्टम क्या निकल कर आ गए बच्चे? तो यहाँ से देखोगे आप, ये वाली सिस्टम बना लोगे, ए ये हो गया। तो बताओ 132 का आपने क्या निकाल लिया? तो आपने निकाला वन चार बार ज़ीरो, वन एक दो तीन चार बार ज़ीरो, और इसके बाद one double zero, one double zero twice. अब बात यह भी देकर यह भी तो पूछ सकता है। अभी तक क्या हुआ, आपने देखा कि यह देकर यह पूछ रहा है, अब आपसे हो सकता है यह भी देकर यह भी पूछ सकता है, तो उसको निकालने का नियम मैंने बता ही दिया। देखिए क्या है, तो आप डायरेक्ट कर सकते हो दो, अच्छा एक बार करके और कर देता हूं, सवालों में डायरेक्ट करूंगा। वन एक दो तीन चार वन डबल जीरो, तो देखो दो पावर जीरो, दो का पावर एक, ये बातें तो जीरो जीरो हो गई, खत्म करो। दो का पावर दो, यहां से निकल गया गया चार, ये सब जीरो होगा, लेकिन दो का पावर तीन, दो का पावर चार, दो का पावर पाँच, दो का पावर छः, तो दो का पावर सात, तो एक सौ अट्ठाईस, ये हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस, बाकी इधर से जीरो, इधर से जीरो, इधर से जीरो, इधर से जीरो, तो एक सौ अट्ठाईस और प्लस चार तो कितना हो जाएगा, एक सौ बत्तीस हो जाएगा टेन प्लेस। बोलिए भाई, तो या तो इधर वाला दिया रहे तब भी इधर निकाल लोगे, या तो इधर वाला दिया रहे, जैसे मैं कहूं, जैसे मैं कहूं one zero zero one one को डेसिमल रूप में निकालो, मान लो आप कहोगे कि ये बाइनरी यहां लिखा रहेगा बाइनरी रूप में है, इस रूप में, तो आप जानते हो कि इसको हमको क्या कर रहेंगे, तो बनाइए इस रूप में, तो ये हो जाएगा दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन और दो का पावर चार, यही तो होगा। तो ये तो एक हो गया, ये दो हो गया, बाकी ये दोनों जीरो हो जाएंगे। दो पावर चार कितना होता है, सोलह, तो सोलह दो अट्ठारह एक उन्नीस, तो संख्या कितनी हो गई, तो इस चीज को आपको हम, हम समझाते हैं, समझ गए होंगे आप लोग। अगर मान लो कुछ मैंने दूसरा ले लिया, जैसे देखो डेसिमल में ले लिया दशमलव वाले दस में। अब मान लो मैंने ले लिया दस बत्तीस सौ पैंतालीस ले लिया, मान लो एक संख्या मैंने ले लिया। अब इसको मैं दस से भाग देता हूं, दस तिहाई तीस, तीन सौ चौबीस आएगा और रिमाइंडर कितना हो गया पाँच। मैंने मान लो दस से दिया, दस तिहाई तीस, दस दूनी बीस, तो रिमाइंडर कितना चार। फिर दस से दस तिहाई तीस, तो रिमाइंडर कितना। अब आप बताओ क्या मिल गया आपको, तो आपको तो वही मिल गया तीन दो चार पाँच, डेसिमल में मिल गया कि नहीं? आप ध्यान समझना, हमको मिल गया तीन दो चार और पाँच। दिमाग रखिए, आप देखिए तीन दो चार और पाँच, क्यों? क्योंकि आपने दस से दिया है तो पावर सबका कितना बनाना पड़ेगा, दस से बनाना पड़ेगा। आप पिछले प्रश्न में क्या देते थे, दो से देते थे बाइनरी। अब आपसे डेसिमल दिया है, डेसिमल का नंबर पूछ रहा है तो आप दस से देंगे। ऐसे ऑक्टल का पूछेगा तो आठ से, लेकिन ऑक्टल ऐसा नहीं बहुत ज्यादा पूछा जाता है। दो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, एक डेसिमल को बाइनरी में बदलना, डेसिमल को बाइनरी में बदलना, या बाइनरी को डेसिमल में बदलना। बद, बाकी बदलने के लिए आपको पता यहाँ से चल जाएगा, भी चल भी गया होगा कि जिसको जिसमें बदलना है उसी से हमको भाग देख के उसी का पावर में। जैसे अब यहाँ मैं डेसिमल बना रहा हूं तो अब इसको बनाओ, देखो तो <clears throat> दस का पावर जीरो, दस का पावर एक, दस का पावर दो और दस का पावर तीन। ठीक है, तो आप देखोगे तो यहाँ एक पांच एक का, अरे दस किसी भी संख्या का पावर जीरो एक होता है ना, प्लस दस चौक का चालीस, प्लस सौ दूना दो सौ, प्लस एक हजार तिहाई तीन हजार। तो तीन हजार यह हो गया, दो सौ यह हो गया, चालीस यह हो गया, पांच यह हो गया। तो यानी आप समझ पाए होंगे, तो हो गया तीन हजार दो सौ पैंतालीस इसका डेसिमल। तो यही तो आपने लिया था।
तो एक बात से आपको समझ में आ गई होगी कि जो संख्या पूछा जा रहा है, जैसे भी पूछी जा रही है, वही हमें निकालना होता है। क्लियर है? अब हम सवालों पे चर्चा करेंगे। कुछ सवाल मैंने आपको लिए हैं जो परीक्षाओं में आए हुए हैं, कुछ अटेंडम सवाल हैं जिनको हम एक तरफ से आपको करा देते हैं। तो सवाल नंबर एक क्या कहता है? सवाल नंबर एक, सवाल नंबर एक कहता है दशमलव दो सौ पैंतीस का, दशमलव दो सौ पैंतीस का बाइनरी, इसे हिंदी में कहते हैं द्विआधारी, द्विआधारी रूप है। एक सवाल ये पूछा गया था, ठीक है। अब देखिए निकाल सकते हैं आप, क्योंकि मैंने आपको अच्छे समझाया इसको कि भाई साहब ये 235 है और आपको निकालना किससे है, दो से, तो यहाँ हो जाएगा ग्यारह बार और ये दो सते चौदह बार, बोलिए, और रिमाइंडर कितना बच जाएगा, एक। फिर दो से करेंगे आप, दो पचे दस, दो अट्ठे सोलह, फिर भी कितना बचेगा, एक। फिर दो दूना चार और दो नौ अट्ठारह, उनतीस, जीरो। फिर दो से करेंगे तो चौदह दूना अट्ठाईस और एक उनतीस। फिर दो से करेंगे दो सते चौदह और जीरो। फिर दो से करेंगे तो दो तिहाई छः और एक। फिर दो से करेंगे तो दो एक का दो और एक, यही होगा। अब आप यहां से देखोगे तो इस सीरियल को इस टाइप से लिख दो, यानी मैंने लिखा ट्रिपल बार जीरो, ट्रिपल बार वन, एक बार जीरो, फिर एक, फिर जीरो, फिर एक और एक, तो यह हो गया इसका बाइनरी रूप। ये इसका क्या हो गया बच्चे, बाइनरी। बोलिए, पहली क्वेश्चन समझ में आ गई। ये इस सवाल का क्या हो गया आंसर। चलिए अभी सबका नंबर आएगा, इससे उसको निकालने में भी आएगा और आप इसको भी निकाल सकते हो। अगर अभी ऐसा भी सवाल दिया जाएगा आपको, यह वाला दिया जाएगा और इधर वाला पूछा जाएगा, तो ऐसे भी कन्वर्ट करके वही निकालना। अगर दो बाइनरी पूछा है तो ठीक है, अगर हेक्सागल पूछा है तो समझ ही पा रहे हो कि सोलह से देना है, अगर ऑक्टल पूछा है तो ऑक्टल ऑक्टल नहीं पूछा जाता, लेकिन मैं बता दिया कि इतने टाइप के होते हैं तो आप कर सकते हो, ठीक है। चलिए दूसरा सवाल दिया, दशमलव दो सौ बानवे, दशमलव दो सौ बानवे का बाइनरी होगा, बाइनरी द्विआधारी रूप होगा। अब देखिए इसका द्विआधारी रूप क्या होगा, समझिए। तो 292 का निकालना है टेन प्लेस और यहाँ पर हमको निकालना है ट्वाइस प्लेस, यही ना। तो दो सौ बानवे से आप शुरुआत करेंगे, तो करिए दो एक का दो, दो चौदह अट्ठाईस, दो छक बारह, शेषफल जीरो। फिर दो से करेंगे तो दो सत्ते चौदह, दो तीन छः जीरो। फिर दो से करेंगे तो दो छत्तीस बहत्तर एक। फिर दो से करेंगे अट्ठारह दूना छत्तीस जीरो। फिर दो नवा अट्ठारह, फिर जीरो, फिर दो चौका आठ एक, फिर दो दूना चार जीरो, फिर दो एक का दो और शेषफल कितना। तो आप हमको बताओ यहाँ से लेकर इस सीरीज में क्या बन पाया, वन डबल जीरो, तो यहाँ लिखोगे one double zero, one double zero, one double zero, one double zero, one double, यही आगे, ठीक है। तो ये हो गया आपके सवाल का। तो ये बातें आपसे पूछी गई, देखिए कितना आसान। अब इसी को मैं थोड़ा सा आपको एक बार और बता देता हूं, क्योंकि जो नेक्स्ट सवाल मैं लेने जा रहा हूं अब उधर वाला दिया जाएगा आपसे और इधर वाला पूछा जाएगा, ठीक है। तो मैं उस बात को आपको करके समझाता हूं एक बार और। ये देखो आया क्या, one double zero one double zero one double zero. अब देखो दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, तो आप तक बतिया कह दो, ठीक, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन, दो का पावर चार, दो का पावर पाँच, दो का पावर छः, दो का पावर सात और दो का पावर आठ। ठीक बच्चे, समझिए, ये तो जीरो गया, ये भी जीरो, जितने जीरो हटा दो उनको आपको काउंट करके नहीं रखना। अब देखिए ए कितना हो गया, दो का स्क्वायर चार, ठीक है, ये दो का पावर पांच कितना होता है, तो आप जानते हैं दो का पावर पांच बत्तीस होता है। ठीक है, और ये दो का पावर आठ दो सौ छप्पन होता है, यही तो बचा, और तो कुछ बचा नहीं। तो जोड़ दो, छह दो आठ चार बारह, पांच तीन आठ और एक नौ, और ए बचा दो। तो बताइए क्या मैंने उसको अपोजिट करके यह बात निकाल दी थी क्या? तो इस चीज को समझो बच्चे, इस चीज को आपको दिमाग में रखना है। सवालें जब भी कभी ऐसे आएंगी तो आप आसान सवाल कर लोगे। देखो मैं अगला सवाल आपको कराता हूं। सवाल क्या पूछा था, क्वेश्चन नंबर तीन पूछा आपसे, द्विआधारित पद्धति में यानी बाइनरी सिस्टम में, मैं पूरा लिख नहीं रहा हूं, बस ऐसे लिख दे रहा हूं, आप समझिएगा कि कोई सवाल दिया गया था कि बाइनरी सिस्टम में one zero one zero one zero one zero one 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 दशमलव पद्धति की निम्न संख्याओं द्वारा निरूपित। तो इसको आपको दशमलव पद्धति में, दशमलव पद्धति में निरूपित करना था। अब ध्यान समझिए, अब सवाल थोड़ा सा अपोजिट दिया कि नहीं बताइए। अब आपको यह बात दी गई और आपको निकालना यह पड़ा, ठीक है। तो अब आप एक zero one zero one zero एक दो तीन और चार। अब देखो दो का पावर शून्य, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन, दो का पावर चार, दो का पावर पांच, दो का पावर छह और दो का पावर सात हो गया। आप हमें बताओ यहां से एक प्लस यहां से दो एक का दो प्लस यहां से दो दूना चार प्लस यहां से दो दूना चार दूना आठ प्लस यहां से जीरो, जीरो वाला तो काम नहीं लेना है, सोलह होगा, नहीं जीरो सोलह वाला, ए सोलह दूना बत्तीस, ए बत्तीस दूना चौसठ होगा लेकिन जीरो से गुणा है, और ये चौसठ दूना एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा।
तो अब आप हम देखेंगे कि आठ दो दस, दस आठ अट्ठारह, अठारह चार बाईस, बाईस दो चौबीस और एक पच्चीस, हाथ में आए दो, तीन दो पाँच और दो सात और एक। तो बताइए कितना दशमलव सिस्टम में बना? एक सौ पचहत्तर दस। ये दशमलव सिस्टम में बच्चे बन गया। और इसका बाइनरी सिस्टम क्या था? तो इसका बाइनरी सिस्टम था one zero one zero one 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 one. अगर आप इसको 175 को भी हल करके देखोगे तो बात क्या बनेगी तुम्हारी? यही बात बन जाएगी। ठीक है, देखो समझ में आया होगा। और प्रश्न लिए हमने, कई प्रश्न लिया हूं आपको समझाने के लिए, परेशान होने की जरूरत नहीं है। देखिए अगला सवाल करते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच, द्विआधारित पद्धति की संख्या, कोई बाइनरी संख्या है, क्या है? One zero one one, one zero one one ये बाइनरी सिस्टम है, का दाशमिक निरूपण का है, का डेसिमल निरूपण, डेसिमल निरूपण क्या है, का डेसिमल निरूपण क्या है। अब देखिए यह संख्या क्या है, चलिए वन जीरो वन वन, तो दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन, एक प्लस दो प्लस जीरो प्लस दो का पावर तीन आठ, तो आठ दो दस और एक ग्यारह। तो इसका दाशमिक रूप क्या हो गया बच्चे? ग्यारह। और इसका बाइनरी सिस्टम क्या था? यानी इसके बाइनरी सिस्टम थे वन जीरो वन वन, और इसी का दाशमिक कंडीशन क्या बन गया? ग्यारह बेस आउट ऑफ टेन। तो उम्मीद करता हूं बच्चे अब ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब चाहे जिस बात का प्रश्न आए आप उठा वो कर लीजिएगा। कौन?
चाहे जिस बात की बात आए आप इस चीज को निकाल सकते हैं। ठीक हो, ऊपर से साइलेंट कर दीजिए ना, हो गई बात। अब चलिए बच्चे तीसरी को सवाल देखते हैं आपको। अगला सवाल देखिए दिया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर छह, यहां से क्या चीज आपको समझ में आएगी कि बाइनरी, बाइनरी संख्या ग्यारह प्लस एक, ग्यारह प्लस एक का मान क्या होगा। अब देखिए इसको आप बाइनरी में ही रूप बताएं तो दाशमिक पूछा नहीं है, तो पहले संख्या पता करो क्या है। पहले क्या करना पड़ेगा, संख्या पता करना पड़ेगा कौन सी है, फिर उसके बाद उसका बाइनरी सिस्टम निकलेगा। देखिए तो जब बात ये हुई कि ग्यारह और प्लस एक का, तो वही नियम यहां भी दो का पावर जीरो, भाई जीरो और एक आएगा तो आपके दिमाग में तो हो ही जाएगा, बाइनरी पूछा है। फिर वही बात यहां भी लागू करोगे, दो का पावर जीरो और दो का पावर एक, यहां से निकल कर आ गया बच्चे कितना, एक प्लस, यहां से भी कितना निकल कर आ गया एक प्लस, ये दो का पावर एक है तो दो हो गया। तो यहां से कुल कितने निकल कर आ गए बच्चे, तो दो दो चार, यानी अगर दाशमिक कंडीशन पूछता तो चार होता, लेकिन उसी का मान पूछा है तो चार का बाइनरी रूप में ही मान, तो चार का आप निकालोगे तो दो दूना चार, रिमाइंडर कितना जीरो, दो एक का दो, रिमाइंडर कितना शून्य। तो आप बताओ क्या बातें हमारी वन डबल जीरो ट्वाइस हो गई क्या, वन डबल जीरो ये आपके सवाल का। तो उम्मीद करता हूं दोस्त ये भी बात आपको समझ में आ गई होगी। अगर इस टाइप से भी सवाल कभी पूछा जाता है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। क्लियर? चलिए अब सवाल क्या पूछा इसको ध्यान देना। क्वेश्चन अगला क्या पूछा उसको ध्यान दीजिए। पूछा कि one zero one zero one twice को गुणा किया जाता है one zero one zero, one one zero one twice से, तो जो गुणनफल आता है उसको बाइनरी रूप में कन्वर्ट करिए, उसका द्विरूपण या द्विधारी या बाइनरी रूप क्या हो, ये आपसे सवाल पूछा। समझ बात आ गई? उसका वन रूपण क्या होगा, ये सवाल आपसे पूछा। आप ध्यान दीजिए, वही चीज जो मैंने आपको बताया कि पहले इसका रूप आप निकाल लो, संख्या डेसिमल निकाल लो कि आखिर वह संख्या होगी क्या ओरिजिनल, फिर उन संख्याओं का मल्टीपल करो और जो संख्या आप यहां निकाल पाओगे उसी संख्या का क्या निकालना है, बाइनरी निकालना है। सवाल यही पूछा है। अब मैं चर्चा करता हूं पहले वाले पे, पहले, पहले वाले मैटर पे गुणा मैं करता हूं, फिर दूसरे वाले पे। तो पहली बात कहा क्या, one zero one zero one, तो दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन, दो का पावर चार। तो यह हो गया एक, यह तो जीरो है कैंसिल, यह भी जीरो है कैंसिल, ये हो गया दो दूना चार, और यह हो गया दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, तो ये हो गया सोलह चार बीस और इक्कीस, बीस और एक इक्कीस। यहां की वाली बात तो आ गई भाई, यह वाली बात तो आ गई इक्कीस गुणे, अब यह वाला निकालना है, यह क्या है ग्यारह जीरो एक है, ग्यारह जीरो एक है। आप बताओ यहां से दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो और दो का पावर तीन है। आप यहां देखोगे तो यहां से तो एक आएगा, यहां जीरो आएगा, यहां दो दूना चार आएगा और यहां दो दूना चार दूना आठ, आठ आ जाएगा। तो आठ चार बारह और बारह और एक कितना हो गया भाई, यहां से हो गया तेरह, कितना हो गया तेरह। अब आप हमको बताइए यह इक्कीस है और यह कितना है तेरह, तो इक्कीस गुणे तेरह कितना हो गया दो सौ तिहत्तर हो गया। अरे भाई तेरह एक का तेरह, तेरह दो छब्बीस एक सत्ताईस। अब दो सौ तिहत्तर का बाइनरी आपको निकालना है, तो इसको मैं हटा देता हूं, कैसे आया ये चीजें मैंने कन्वर्ट करके बता दिया, ठीक है।
चलिए अब बात करते हैं दो सौ तिहत्तर का। तो देखिए दो सौ तिहत्तर का जो मैटर है वो हम करते हैं। देखिए दो से दो एक का दो, दो तेरह छब्बीस, एक बचा भाई, दो ते, एक तेरह, दो छक बारह, और रिमाइंडर कितना बच गया, एक। सही है। फिर दो से करेंगे तो दो छक बारह और दो अट्ठे सोलह, जीरो। फिर दो से करेंगे चौंतीस, जीरो। फिर दो से करेंगे सत्रह, एक। फिर दो से करेंगे दो अट्ठे सोलह, एक। फिर दो से करेंगे दो चौका आठ, जीरो। फिर दो से करेंगे दो दूना चार, जीरो। फिर दो से करेंगे दो एक का दो और जीरो। सही है। चलिए तो आपसे यहां से क्या बन के आ गया बच्चे, ये वाला रूप बन के आ गया, कहीं गड़बड़ी तो नहीं किया ना। दो तेरह छब्बीस, एक दो छक बारह एक, दो छक बारह, दो अट्ठे सोलह, जीरो, दो यही छः दो चौक आठ जीरो, दो सत्रह में चौंतीस और एक जीरो, यहाँ गड़बड़ हो गया। ठीक है, क्योंकि जो जो दो से हम चौंतीस काटे तो सत्रह जीरो, दो अट्ठे सोलह, एक एक कर। अब आ गया क्या आपका, देखिए one triple zero, one triple zero, एक दो तीन, वन ट्रिपल जीरो आ गया, फिर वन ट्रिपल जीरो, फिर वन ट्रिपल जीरो, एक दो तीन, ट्रिपल जीरो हो गया, और फिर लास्ट में क्या बच गया। अगर यह बात भी इसकी क्या हो गई, बाइनरी सिस्टम की हो गई, तो इस सवाल का आंसर बाइनरी सिस्टम में ये हो जाएगा। बोलिए क्लियर हो गया? तो ऐसे सवाल भी आपसे पूछे गए परीक्षाओं में है। एक सवाल पूछा था द्विआधारी पद्धति को, द्विआधारी पद्धति को वन ज़ीरो वन ज़ीरो, चार बार वन, एक, दो, तीन, चार को दाशमिक प्रणाली में बदलना था, यानी कि यानी कि उसी कंडीशन में बदलना है। ये बाइनरी सिस्टम दिया गया था। तो क्या करोगे? दो का पावर ज़ीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो दो का पावर तीन, दो का पावर चार, दो का पावर पाँच, दो का पावर छः और दो का पावर सात कर दोगे। फिर यहाँ से देखो, आपको करना क्या है, यहाँ से तो एक आ गया, प्लस यहाँ से कितना आ गया दो, प्लस यहाँ से चार, यहाँ से आठ, यहाँ सोलह आता लेकिन ज़ीरो में गुणा होने पर ज़ीरो, तो सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ आता, लेकिन ये ज़ीरो, तो चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस, तो टोटल इसको हमने जोड़ा था, याद है आपको, वन सेवेंटी फाइव, और किस बेस पर हो गया, टेन बेस पे हो गया, तो ये सवाल का आंसर। तो उम्मीद करता हूं आसान बात आप लोग को समझ में आई होगी। एक सवाल ऐसे द्विआधारी पद्धति भी पूछा, उसी को अपोजिट करके पूछा है कई बार सवाल। द्विआधारित पद्धति संख्या दी गई है one zero one one, one zero one one दी गई है। इसको आपको दाशमिक प्रणाली में बदलनी है, यानी डेसिमल में बदलना है। तो आपको क्या करना है, बाइनरी में दिया है और डेसिमल में बदलना है। तो बाइनरी का रूल तो जानते ही हो आप, क्या करना है, बस कुछ नहीं करना है, वन जीरो वन वन लिखना है, लिख दिए। अब यहां पर क्या करना है, दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो और दो का पावर तीन करना है। यहां से कितना आ गया एक, प्लस यहां से कितना आ गया दो, प्लस यहां से कितना आ गया शून्य, प्लस यहां से कितना आ गया आठ। तो आठ दो दस और एक ग्यारह, तो यहां क्या लिख देना था, ग्यारह लिख देना था, और ये आपका सवाल उत्तर। ठीक है। अब सवाल क्या पूछा, क्वेश्चन क्या पूछा? One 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 binary system में है, plus one zero zero one, one zero zero one, ये भी क्या है, बाइनरी सिस्टम में है। माइनस करना था वन जीरो वन जीरो, ये भी आपका बाइनरी सिस्टम में है। जो संख्या प्राप्त होगी, जो नंबर प्राप्त होगा उसका बाइनरी क्या होगा, यानी जो डेसिमल हमको यहाँ प्राप्त होगा उसका हमसे बाइनरी इसने पूछा था कि क्या होगा। ठीक है, यहाँ जो हमको इस रूप से कन्वर्ट करके, देखिए इस रूप से जो हम कन्वर्ट करेंगे, यहाँ से बातें समझे, जो रूप यहाँ हम कन्वर्ट करेंगे तो वो डेसिमल में मिलेगा, यहाँ भी जो हम कन्वर्ट करेंगे दस बेस पर मिलेगा, फिर ए भी हमको दस बेस पर मिलेगा, फिर लेकिन जो आया उसका बाइनरी क्या होगा, यानी उस कंडीशन को हमसे पूछा गया सवाल में, उस कंडीशन पे हमको पूछा गया सवाल पे। ठीक है, चलिए देखिए आप, वन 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 वन, यहां से दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन। यहां से देखेंगे तो एक प्लस दो एक का दो प्लस दो दूना चार प्लस आठ। आप यहां से देखेंगे तो आठ चार बारह और दो चौदह और एक पंद्रह मिल गए बच्चे। यानी ए नंबर जो दशमिक प्रणाली में अगर हम बदलते तो यह वाला कितना पा गए हम, समझ गए होंगे, पंद्रह पा गए। तो यहां हम लिख सकते हैं पंद्रह, कितना लिख सकते हैं, पंद्रह लिख सकते हैं, प्लस पंद्रह लिख सकते हैं। अगर हम बात करेंगे वन डबल जीरो वन का, वन डबल जीरो वन का, तो दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो और दो का पावर तीन। तो यहां से कितना आ जाएगा, एक plus E zero E zero plus A आठ। तो यहां से देखो आठ और एक नौ हो गए, माइनस तो ए वाला नौ हो गया।
ठीक है, माइनस। आप देखें क्या बचा आपके पास, one zero one zero, one zero one zero, ये बचा। अब आप बताइए दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो और दो का पावर तीन। तो आप देखेंगे तो ए वाला एक जीरो है, ए भी जीरो हो जाएगा, ए दो हो गया, ए प्लस आठ हो गया क्योंकि ए जीरो और ए जीरो खत्म हो गया, आठ दो दस बच गया। तो यहाँ हम क्या करेंगे, दशमिक प्रणाली दस लगा देंगे। अब आप हमको बताइए कि अगर हमने इतनी बात कर दी दस, तो यहाँ से कितना मिल के आ गया, पंद्रह और नौ चौबीस, और चौबीस में से जब बच्चे दस घटाओगे तो आपका मिलेगा चौदह। ये तो दाशमिक प्रणाली में अगर पूछा होता तो हम यह रख के उत्तर मार देते, लेकिन हमसे इसका क्या पूछ दिया, बाइनरी पूछा, यानी हमें अब इसका चौदह का बाइनरी भी निकालना पड़ेगा। तो हमने बाइनरी में क्या निकाला, दो सते चौदह, दो तीन छह, दो तीन छह, एक रिमाइंडर, फिर दो एक का दो, दो एक का दो, फिर एक रिमाइंडर, यानी कितना हो गया बच्चे, तो आप कहोगे वन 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 और जीरो हो गया ए बाइनरी। ट्रिपल वन और जीरो हो गया, ए हो गया किसमें, बाइनरी। क्लियर हो गई। कल के अगर यही बात आपसे, कल की यदि यही बात आपसे इस तरीके से पूछ दे, one one zero one, one zero zero one plus one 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 zero two का डेसिमल नंबर यानी दाशमिक प्रणाली में आंसर किया। तो अब आपको क्या करना चाहिए बताइए, वन वन जीरो वन दिमाग में भी कर सकते हो, अब धीरे धीरे दिमाग में करना शुरू कर दो। आप समझ गए होंगे क्या मैं कर रहा हूं पूरे प्रणाली में। तो जीरो वाला तो आपको करना नहीं है, और जीरो वाला ए हमेशा एक आएगा, एक प्लस ए कितना हो गया चार, और ए कितना हो गया आठ, तो आठ चार बारह और एक तेरह, मैं लिख देता हूं आठ चार बारह और एक तेरह आ गया। तो यहां से कंडीशन बन के क्या आ गई, थर्टीन। यहां से कंडीशन क्या बन के आ गई, तेरह गुणा।
अब हमको क्या निकालना है, वन डबल जीरो वन का निकालना है, तो ए हटा देना है हमको, बस दिमाग में रखना है। यहाँ दो का पावर जीरो शुरू होता है, एक दो, और ये दो का पावर तीन होगा, तो ये आठ होगा और ये एक होगा, आठ और एक नौ। तो यहाँ से हमने देखा कि नौ आ गया, कितना आ गया, नौ। यहाँ से हमारे में कितना नौ, नौ आ गया, प्लस प्लस आ गया। अब हमको क्या देखना है, वन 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 और जीरो, तो दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन, तो दो चार, दो प्लस चार प्लस चार, दो दूने चार दूना आठ, आठ चार बारह और दो चौदह, और ये तो गया जीरो हो गया। तो यहां से हमारे बच्चे कितने आ गए, चौदह। यहां से कितने आ गए, चौदह। अब यहां दाशमिक प्रणाली अगर पूछा होता तो हम डायरेक्ट लिखते तेरह नौ एक सौ सत्रह और प्लस चौदह, तो सत्रह चौदह इकतीस, भाई सात चार ग्यारह, एक एक दो एक तीन, एक सौ इकतीस हो जाता। तो दाशमिक प्रणाली अगर पूछा होता तो एक सौ इकतीस दस लिख देते, ठीक है। अब यहाँ हमारा क्या करते हम, एक सौ इकतीस डेसिमल में क्या लिखते, दस, और उत्तर हो जाता। लेकिन अगर इसका भी इसने बाइनरी पूछता, अगर सवाल में इसका भी इसने ए बाइनरी मान लो पूछा होता, ठीक है, अगर इसका भी ये बाइनरी पूछा होता तो क्या करते हम, देखिए 131 का निकाल लेते, दो पंद्रह डेढ़ सौ ना, हाँ डेढ़ सौ कहाँ से लिख दिया, दो छक बारह ना, दो छक बारह एक दो पच्चीस, पैंसठ दूना एक सौ तीस, तो एक बचेगा शेष पर। फिर दो से दो तीन छः बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ, फिर एक शेष पर, फिर दो सोलह, फिर रिमाइंडर कितना जीरो, फिर दो अट्ठे, फिर रिमाइंडर कितना जीरो, दो चौका आठ, फिर रिमाइंडर कितना जीरो, दो दूना चार, फिर रिमाइंडर कितना जीरो, दो एक का दो, फिर रिमाइंडर कितना जीरो। तो आप देख रहे हैं कि हमारे पास क्या बन के आ गया पूरा यहाँ से पूरा सिस्टम जो है एक से लेकर पूरा यहाँ एक तक बन गया। आप ऐसे लिख सकते हो बाइनरी सिस्टम में। वन, एक, दो, तीन, चार, पाँच बार ज़ीरो, वन, एक, दो, तीन, चार और पाँच बार ज़ीरो लिख दिया। और ये दो ठो एक तो एक एक, यह आपका बाइनरी। बोलिए, समझ में आ गई बातें? तो ये रहा दोस्तों बाइनरी की क्लास। आप, आपको मैंने बताया कि बाइनरी से डेसिमल कैसे बनाओगे, डेसिमल से बाइनरी कैसे बनाओगे। अगर आपको जरूरत है ऑक्टल बनाने की, कभी हेक्सागन बनाने की, तो आप क्या करोगे, सोलह से भाग दे दोगे, या अगर हेक्सागन बनाना है तो आठ से सोलह से भाग दे दोगे, अगर ऑक्टल बनाना है तो आठ से भाग दे दोगे, ठीक है। तो ये चर्चा हमारी पूरी आज, आज की जो क्लास रही यह बाइनरी पे चर्चा है। जो कल वाली मेरी जो क्लास होगी उस पर हम चर्चा करेंगे आपसे। पहले रिमाइंडर थ्योरम का करेंगे, क्योंकि जो टेंथ का डिजिट निकालना होता है उसमें बच्चे प्रॉब्लम क्या होती है उसको मैं थोड़ा सा आपको बताता हूं कि आपको कुछ चीजें रटनी होंगी, बताने से मतलब अभी नहीं निकलेगा, उस उसमें आपको रटनी होगी, क्योंकि कोई भी टेंथ वैल्यू अपने को कब रिपीट करेगी यह आप जान ही नहीं पाओगे। देखो यूनिट यूनिट डिजिट में और टेंथ डिजिट में दो अंतर है। यूनिट डिजिट में और टेंथ डिजिट में। यहां तो आपको पता चल गया कि कोई नंबर कितने पर डिवाइड वो हो जाती है, चार पे, लेकिन यहां आप पता ही नहीं कर पाओगे क्योंकि यहां का जो नंबरिंग की संख्या होती है अपने आप होती है। जैसे पांच का आप पता कर सकते हो, क्योंकि पांच में जब आप करते हो, एक एग्जांपल लेके मैं बता दे रहा हूं। देखो जैसे आपने क्या किया, पांच के किए हालात, तो पांच में तो जैसे आप पांच पाए तो यहां तो मान लो पता नहीं है, लेकिन पांच का पावर दो, यहाँ टेन डिजिट है ही नहीं, पांच पचे पच्चीस, तो आप पता कर पाए कि यहाँ का जो पांच के पावर में डिजिट आएगा टेंथ वाले डिजिट, यूनिट डिजिट तो पांच ही आता है ये तो पता है, टेंथ डिजिट वाला भी यहाँ से क्या आएगा, दो आएगा। जैसे अगर पांच की घात में तीन करूं, पांच की घात में तीन करूं तो पांच पचे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस होता है, तो आप देखोगे तो यहां भी दो आ जाता है। जैसे मुझे पांच का पावर चार करूं तो मेरे पास पच्चीस पंजे छह सौ पच्चीस आता है, तो मुझे पता हो जाता है टेंथ वाले में, यानी फाइव वाले में ये रूल लागू होता है। लेकिन जो ही मैं इसको चार का या तीन का या कुछ का नियम करूंगा, जैसे देखो अगर मान लो मैं चार का नियम करता हूं तो चार वाले में ये दस बार पे दोहराती है। इसकी चर्चा मैं कल वाली क्लास में करूंगा, आज बस थोड़ा सा बेसिक जान लो आप क्यों ऐसा होता है। जैसे चार में एक आता है, फिर चार का दो करोगे तो सोलह आ गया। आप ध्यान देना, जब चार का पावर तीन करोगे तो चार चौका सोलह चौका चौसठ। अब देखो यूनिट डिजिट एक जगह छह आ गया, एक जगह एक आ गया। चार का पावर चार करोगे दो सौ छप्पन मान लो आ गया एक बार, तो यहाँ देखो टेंथ डिजिट कितना आ रहा है, दस आ रहा है, पांच आ रहा है। तो अब दोहराने का रीजन होता है किन संख्याओं पर यह बात दोहराई जाएगी, किन संख्याओं पर यह बात नहीं दोहराई जाएगी, यानी सबके अलग नियम बन गए। क्या बन गए? टेंथ डिजिट याद करने के लिए दिमाग में रख लो, टेंथ डिजिट के रूल से शुरुआत कल की क्लास होगी। कल हम इस पे चर्चा करेंगे, लेकिन आज की जो थोड़ी सी क्लास बची है उसकी मैं चर्चा कर लेता हूं, क्योंकि इसको मैं कल समझाऊंगा और उस पर प्रश्न कराऊंगा। इसको तो मैं कल समझाऊंगा, तो ये बात जो है टेंथ डिजिट वाली, इसको मैं कल समझाऊंगा क्योंकि आपको याद भी बहुत कुछ करना पड़ेगा इसमें, ठीक है। लेकिन जो रिमाइंडर थियरम वाली क्लास है वो मैं कुछ आपको बताता हूं, जिससे कल वाली क्लास में मुझे थोड़ा सा फायदा क्या हो कि मैं आपको सवाल करा पाऊं। तो रिमाइंडर थ्योरम की चर्चा करेंगे। किसकी चर्चा करेंगे अब हम? रिमाइंडर थ्योरम। बस मेन बातें, दो बात आपको जाननी है यहाँ पे जो आपको काम में आएंगी। जैसे देखिए, मान लीजिए मैं किसी संख्या को 12 से 3 से भाग देता हूं, ध्यान समझिएगा मेरी बात, यहां से भी मैं 12 से 3 से भाग देता हूं। आपने कहा सर अगर मैं इसको 3 से भाग दूंगा तो 3 चौक का 12 और रिमाइंडर कितना आ जाएगा, 0 आ जाएगा। अगर मैं इसको 3 से भाग दूं, 3 चौका 12, तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, 0 आ जाएगा। अगर यहां से मैंने देखो कितनी बार ले गया, इस बात को समझना, मैंने यहां से ले गया है 4 बार, कितनी बार, तब ना 3 चौका 12। यहां मैं ले जा रहा हूं आपसे 3 पचे पंद्रह, 5 बार ले जा रहा हूं, कितनी बार, 5 बार। तो 15 में से 12 घटाओगे तो रिमाइंडर माइनस तीन आएगा। भाई 15 आया तो 15 में से, यानी 12 में से 15 घटाओगे जब तीन पच्चीस पंद्रह होता है तो माइनस तीन आएगा। लेकिन कोई ऐसा भाग नहीं है जिसमें रिमाइंडर माइनस में आता हो। तो यदि अगर कभी माइनस में उत्तर आ जाए तो बच्चे उस भागफल से जिससे आप भाग देते हो उसके भागफल से शेषफल को घटा दो, यानी थ्री माइनस थ्री, भाजक से, सॉरी भाजक से शेषफल को घटा दो तो जीरो आ जाएगा। और यहां भी रिमाइंडर क्या आ गया, जीरो। इसकी चर्चा मैं आपसे करता हूं क्यों ऐसा करना है, ध्यान समझिए, बहुत जरूरी बातें ये है इसके लिए कि अगर मैं मान लो मुझे 11 का भाग देना है 9 से, अब मैं ये जानता हूं कि मैं नौ से भाग दे पा रहा हूं और मुझे लग रहा है कि नौ एक का नौ और दो ग्यारह हो जा रहा है, लेकिन किसी प्रश्न में ऐसा भी होगा कि किसी दूसरे सवाल में अच्छा सवाल बनता है तो ऐसा भी होगा कि उसके नजदीक माइनस वाला पहुंचेगा, उसके नजदीक क्या करेगा, माइनस वाला पहुंचेगा। जैसे अगर मैं कहूं कि नौ से डिविजिबल मैं ग्यारह में देता हूं और मैं इससे ज्यादा बार चला जाता हूं, नौ दूनी अट्ठारह बार चला गया, तो अट्ठारह जब ग्यारह में से अट्ठारह मैंने घटाया तो मेरे पास माइनस सात बचे। अब मुझे ये बात पता है कि माइनस सात तो कभी रिमाइंडर होता ही नहीं, माइनस सात कभी रिमाइंडर नहीं होता, और जब माइनस सात कभी रिमाइंडर होता नहीं तो उसके भाजक से, यानी जिससे आप भाग देते हो उसको घटा दो, यानी नाइन माइनस सेवन कर दो और उत्तर क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब इस पे सवाल, एक सवाल मैं आपको अभी समझा देता हूं, कल से इस पे सवालें लेंगे, समझेंगे, बातें बहुत अच्छी है। यहाँ पे देखिए, बहुत बार आप देखे होंगे कि सत्रह का पावर अट्ठारह को अट्ठारह से भाग देने पर रिमाइंडर क्या हो। अब यहां आप बताओ क्या कुछ कर सकते हो आप? नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि अट्ठारह एक का अट्ठारह ले जाओगे तो यहां बच जाएगा माइनस वन, कितना बच जाएगा, माइनस वन, और माइनस वन का पावर कितना है, सम संख्या है, तो जब माइनस पावर का सम संख्या है तब तो रिमाइंडर कितना आ जा रहा है, एक, प्लस में एक, तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। उत्तर कितना आ गया बच्चे, प्लस एक आ गया। आप देखिए, अगर बात इसी बात को, ये पहला बेस है, अब अगर बात को दूसरे बेस में मैं समझाऊं कि अगर सत्रह का पावर उन्नीस होता मान लो, और इसको मुझे अट्ठारह से भाग देना होता, तब जरा रिमाइंडर बता दो। तो आप कहोगे सर अब तो मैं जब इससे भाग देता हूं इसमें तो मेरे पास माइनस वन आता है, कितना आएगा, माइनस वन, और जब माइनस वन रिमाइंडर आया उसका पावर भी मैंने माइनस वन किया, सॉरी उन्नीस किया, तब भी मेरे पास कितना आया, माइनस वन आया। आप बताओ क्या किसी प्रश्न का रिमाइंडर जो है माइनस में आता है? नहीं आता है। तो आप क्या करोगे, भाजक से इस संख्या को घटा दोगे, यानी भाजक से संख्या को घटा दोगे तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, सत्रह, और यही सवाल का क्या हो जाएगा। ठीक, देखिए समझने का प्रयास करिए, बहुत अच्छी चीज है जो समझ में अगर आ गई तो। मैंने कहा कि मैं लेता हूं उन्नीस का पावर 121 को हमको भाग देना है 20 से, भाग देने पर रिमाइंडर क्या होगा, यह बात हमसे पूछी गई। मान लीजिए अभी हम बेस पे ही चर्चा आपसे कर रहे हैं, सवालों पे हम कह दिए कि भाई सवाल इस पे हम कर चर्चा इसकी सवालों पे करेंगे, उसके बाद टेन डिजिट की बातें आपको बताई जाएगी। क्लियर है? तो आप ध्यान समझिए बच्चे, यहाँ बहुत जरूरी है। जब 20 का हम 19 में भाग देते हैं तो आपको पता होगा 20 एक का 20 आता है, 20 एक का 20 आता है, और 20 आएगा तो रिमाइंडर कितना, वहां भागफल कितना बच जाएगा, शेषफल माइनस वन। अब माइनस वन का पावर जब आप 121 करोगे, 121 करोगे तो भाई ये विषम संख्या है और विषम का कितनी भी घात कर दो क्या आएगा, माइनस वन। लेकिन रिमाइंडर कभी माइनस वन होता ही नहीं, तो आप क्या करोगे, 20 से एक घटा दोगे, यानी हमारे पास कितना बच जाएगा, 19 बच जाएगा, और यही सवाल का क्या हो जाएगा। अब बात यहां समझ में आई कि अगर ए 19 का पावर 120 होता और हमको 20 से भाग देना होता, तो यहां पर आ गया माइनस वन और माइनस वन का पावर 120 हो गया और ये आ गया कितना, प्लस वन। अगर प्लस वन में आया तो कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी उससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर माइनस में आया तो केवल भाजक से उस संख्या को क्या करना पड़ता है, घटाना पड़ता है। तो यहां से नियम निकल गए आपके पास, कुछ नियम भी आ गए कि आपसे कुछ करना ही नहीं है। यदि प्लस आए, यदि प्लस आए तो आंसर हो जाएगा, यदि माइनस आए तो भाजक से घटा देते, तो भाजक से घटा देते हैं, बस सिंपल बात। चलिए जैसे देखिए, मान लीजिए मैं एक सौ, एक सौ छत्तीस गुणे अट्ठारह एक सौ इक्यासी मान लो भागे बारह किया, बारह किया। अब हमसे रिमाइंडर पूछ रहा है कि भाई साहब शेषफल क्या होंगे जरा बता दो। अब देखो कि तो हम क्या करें, 136 का गुणा एक सौ इक्यासी में करें या 12 से भाग दे लें, या हम 12 से डायरेक्ट इसमें भाग दे लें, चाहे प्लस में चला जाए चाहे माइनस में चला जाए। तो अब दोनों बात हम समझेंगे, पहले छोटे सवालों से हम आपको समझाने का, चलिए इसी सवाल समझा देता हूं। चलिए देखिए, तो 136 गुणा एक सौ इक्यासी की बात है और भाग हमसे कितने से करना था? 12 से। तो पहली कंडीशन मैं आपको समझा रहा हूं। अब मैं 12 से इसमें भाग दिया, बारह एक का बारह, भाई बारह एक का बारह बचा एक सोलह, फिर बारह एक का बारह चार बच गया। रिमाइंडर कितना बचा बच्चे? दिक्कत हो रही है तो पहले एक बार समझते हैं। देखो दिक्कत यदि हो रही है, बारह एक का बारह लिख लिया मैंने, सोलह, फिर बारह एक का बारह, तो चार रिमाइंडर बचा, वही चार मैंने यहां लिख लिया। क्लियर हो गया? चलो रिमाइंडर ही निकालना है तो रिमाइंडर लिखा मैंने। अब मैं इससे कर रहा हूं तो बारह एक का बारह छह, बारह पच्चीस साठ एक, तो मेरे पास आंसर कितना आ रहा होगा? चार रिमाइंडर आ रहा होगा। अरे भाई यहां से एक सौ इक्यासी में अगर आप बारह से भाग दे रहे हो, बारह एक का बारह छह इकसठ बारह पचे साठ, तब भी कितना आ रहा है? एक आ रहा है ना, तो चार गुणा एक रिमाइंडर हो गया चार। पहली बात समझ में आ गई होगी, बेसिक सी बात थी। दूसरी बात आप पूरे के गुणा करके भी दे सकते हो, वो आपके करोगे। चलो समझिए, 136 गुणा एक सौ इक्यासी गुणा बारह, मैंने क्या कहा, बारह इक्का बारह एक सोलह। अब बारह इक्का बारह ना करके अगर बारह दूना चौबीस में कर दूं, बारह दूना चौबीस कर दूं, तो मेरे पास माइनस आठ आ गया। कितना आ गया? माइनस आठ। लेकिन रिमाइंडर तो कभी माइनस आठ होता नहीं। अच्छा मैं लिख देता हूं एक बार समझाने के लिए, माइनस आठ, और यहां पे प्लस वाला लिया था, कितना आ गया? प्लस वाला लूंगा तो एक ही आएगा बच्चे। देखिए क्या समझाने का प्रयास कर रहा हूं, समझिएगा। अगर मैं इस बात को ले लूं कि भाई साहब यहां माइनस आठ आया, यहां पर एक आया और गुणा करने पर माइनस आठ आएगा, यानी रिमाइंडर कभी माइनस आठ तो आता नहीं। तो जब रिमाइंडर कभी माइनस आठ नहीं आता तो भाजक से उस संख्या को घटा देते हैं। तो बारह में से आठ घटा दोगे तो कितना आ जाएगा? तो चार। तो क्या यहां यहां कोई डिफरेंस आया? नहीं आया ना। अब चलिए सो तीसरी बात क्या करते हैं हम, उसकी चर्चा करिए। ये तो दो बातें मैंने आपसे की, तीसरी बात मैं करने जा रहा हूं, 136 गुणा एक सौ इक्यासी भागे बारह, यहां से आपका आया माइनस आठ, यहां से मैंने देखा। अब यहां की बात मैं करता हूं, एक सौ इक्यासी भागे बारह, तो बारह एक का बारह छह इकसठ, बारह पच्चीस साठ, बारह छह बहत्तर, और बहत्तर में ग्यारह से दो गए नौ, ग्यारह से दो गए हम्म बहत्तर में से ये हो गया एक, ये हो गया एक, और यहाँ सात में से ग्यारह आ गया। कितना है बच्चा? माइनस ग्यारह, माइनस ग्यारह, ठीक है। अब भाई साहब माइनस ग्यारह अट्ठे क्या हो गया? अट्ठासी हो गया, माइनस में अट्ठासी। ध्यान समझिएगा मेरी बात, मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अब तो बातें जिससे आप भाग दिए थे उस, अच्छा माइनस है प्लस अट्ठासी, ठीक है। तो अब बारह से ए बड़ा है, अट्ठासी खुद बारह से बड़ा, भाई देखिए माइनस माइनस ए माइनस माइनस मैंने क्या किया, प्लस कर दिया, तो अट्ठासी खुद बारह से बड़ा है, यानी अभी भी भाग जाएगा, तो बारह सत्ते चौरासी, और कितना रिमाइंडर बच जाएगा देखो। तो आप समझ पा रहे हो, अगर हम अपनी सुविधा के अनुसार माइनस और प्लस को लेते चलेंगे हमारा काम बनता चलेगा। अब बताओ कंडीशन अगर मैं ये भी देख लूं, 136 गुणा एक सौ इक्यासी बटे बारह की, ए आया माइनस के और ए प्लस में कितना आया था चार। अगर मैं बात इसके भी करूं कि ए भाई साहब गुणा करने पर माइनस चौवालीस आएगा, कितना आएगा माइनस चौवालीस, तो बारह से चौवालीस तो घटेगा नहीं, यानी फिर हमें बारह से क्या करना पड़ेगा, इसको पहले घटाना पड़ेगा और फिर भाग देना पड़ेगा। तो बारह चौवालीस आ गया। देखिए भाई यहां से मैंने चार लिया और यहां से मैंने क्या लिया, ग्यारह ले लिया, माइनस ग्यारह, तब भी मेरा ग्यारह चौक चौवालीस आया। आप हमको बताओ चौवालीस तो ऑलरेडी इससे ज्यादा है भाई, बारह तिहाई छत्तीस, बारह तिहाई छत्तीस, आठ चौवालीस, तो कितना आया माइनस आठ। भाई इस रूप में तो यही आएगा, बारह तिहाई छत्तीस, तो छत्तीस घटाओगे तो कितना आएगा माइनस के आठ आएगा। लेकिन माइनस का आठ भी रिमाइंडर नहीं होता, तो जब माइनस आठ का रिमाइंडर नहीं होता तो घटा दोगे तो कितना रिमाइंडर। तो ये देखो किसी भी तरीके को मैंने नहीं छोड़ा, चाहे आप जिस रूप में रिमाइंडर निकालना चाहते हो, इन चारों तरीकों को मैंने एक ही सवाल में लगा दिया। तो अब आप समझ पाए होंगे कि रिमाइंडर थ्योरम कैसे निकलता है। तो आज की सभा हम इसी पर समाप्त करते हैं। कल जो है, कल वाली क्लास में पहले होगा रिमाइंडर थ्योरम पे प्रश्न। पहले वाले क्लास में क्या होगा, पहले होगा रिमाइंडर थ्योरम पर क्वेश्चन, उसके बाद दूसरी जो होगी वो टेंथ डिजिट निकालना, क्योंकि बच्चे यहाँ पे रटना पड़ता है, वो चीज मैं आपको समझा दूंगा कैसे किया, ठीक है। तो चलिए आज की सभा जो है इन्हीं कंडीशनों पे हम समाप्त करते हैं। कल फिर मिलते हैं और फिर कार्यक्रम शुरुआत करेंगे। तो take care, bye bye. Corona से बचिए, खतरनाक।